दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Techno Sha Vlog में। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं रूबी नेटवर्क की कुछ बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट जो कि होगी KYC से रिलेटेड। क्योंकि दोस्तों, आप लोग जानते होंगे KYC हो रही है रूबी नेटवर्क में और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी KYC का स्लॉट नहीं आया है और साथ ही साथ जिन लोगों के पास KYC के स्लॉट आ चुका है उनकी भी KYC अभी नहीं हो पा रही। तो क्यों नहीं हो पा रही है उसके बारे में इनकी कोर टीम की तरफ से क्या कहा गया है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे दोस्तों जिन लोगों ने KYC तो कर ली है लेकिन किसी तरीके से वो गलत हो चुकी है और उनका वेरिफिकेशन को स्टेटस जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। KYC से रिलेटेड बहुत सारे इशू हैं, जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि कुछ लोगों का वेरिफिकेशन स्टेटस नहीं आया होगा, कुछ लोगों के पास KYC का स्लॉट नहीं आ पाया है। तो KYC से रिलेटेड जितने भी इशू हैं दोस्तों वो सभी हम इसी video में cover करने जा रहे हैं। और साथ ही साथ इनका विड्रॉल को लेके क्या कहा गया है, कब तक के विड्रॉल आएगा और जिन लोगों के पास KYC के स्लॉट नहीं आया है उन लोगों को क्या करना होगा कि उनके पास KYC का स्लॉट आ जाए। ये सारे टॉपिक्स हम दोस्तों इसी video में cover करेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा और हाँ, वीडियो को दोस्तों लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, जिन लोगों ने अभी तक इसमें जो है माइनिंग को स्टार्ट नहीं किया है वो माइनिंग को स्टार्ट कर दें, क्योंकि दोस्तों ऐसा प्रोजेक्ट है रूबी नेटवर्क जो बार बार नहीं आएगा और हम सभी को 100% प्रॉफिट देने वाला है, क्योंकि बहुत कम समय में इसने बहुत ही ज़्यादा प्रोग्रेस कर ली है। जहाँ बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं जो 3 से 4 सालों में नहीं कर पाते हैं, वहीं रूबी नेटवर्क में ये 1 से 2 सालों में सारी चीज़ें अपनी बता दी हैं, कब तक की विड्रॉ होगा और KYC कब तक की हो पाएगी और कब तक की आप जो है इसमें जो है प्रॉफिट ले पाएंगे। ये सारी चीज़ें इनकी तरफ से पहले से ही बता दी गई हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि आप इस प्रोजेक्ट से अगर जुड़ते हैं तो आपको 110% प्रॉफिट मिलना ही मिलना है। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक इसमें माइनिंग को स्टार्ट नहीं किया है तो वो माइनिंग को स्टार्ट करते हैं। इसका जो लिंक है वो मैंने Description में दे दिया है और लॉगिन का जो पूरा प्रोसेस है उसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने बना दी है, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मेरे मिल जाएगा, Techno Sha Vlog जिसका नाम है। और उसके बाद अगर लॉगिन करते वक्त किसी भी तरीके की कोई समस्या आती है तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे हमें सवाल भी कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे इनकी जो है माइनिंग चल रही है। और एक चीज़ और बता दूँ, 24 घंटे में एक बार आके आपको यहाँ पे माइनिंग करना रहता है। यहाँ पे आपको सिंपल सा क्लिक करना रहता है। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे ये जो यहाँ पे जो नंबर शो हो रहा है ये टोटल Ruby Coin का है। और वहीं अगर इनकी हम माइनिंग रेट की बात कर लें कि इनकी माइनिंग रेट का एक जो है स्पेशल फेज़ होता है, एक स्पेशल फेज़ के बाद इनकी माइनिंग का जो रेट है वो कम होता चला जाता है। और आज की डेट में इनका जो माइनिंग का रेट है वो क्या चल रहा है उसको जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आज की डेट में अगर आप लॉगिन करते हैं तो आपको जो है 1.25 यहाँ पे देख पा रहे होंगे 1.25 जो है Ruby Coin आपको पर डे मिलने वाला है। और ये कब तक की मिलेगा, जब तक कि इनके 1 मिलियन यूज़र्स नहीं हो जाते हैं। जैसे ही इनके 1 मिलियन यूज़र्स हो जाते हैं वहीं इसका जो रेट है वो आधा हो जाएगा, 0.625 हो जाएगा। तो जैसे ही इनके 1 मिलियन यूज़र्स हो जाते हैं तो इनका माइनिंग रेट जो घट के आधा हो जाएगा। तो अभी समझ लीजिए आप दुगने पे जो है प्रॉफिट ले पाएंगे और दुगने और दुगनी स्पीड से आप जो है कॉइन अर्न कर पाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों KYC से रिलेटेड जो इशू हैं, क्या-क्या इशू हैं उसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं और उसके बाद जानेंगे कि इनका विड्रॉल का क्या प्रोसीजर है, कब तक की विड्रॉल आ पाएगा। तो दोस्तों आप हमारे साथ video में बने रहिए। तो KYC से रिलेटेड जितने भी इशू हैं दोस्तों आप लोगों के, वो इसी video के थ्रू सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे, तो आप video में बने रहिए। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, रूबी प्रोजेक्ट की तरफ से एक अनाउंसमेंट करी गई है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं important announcement Ruby network project KYC status. KYC status को लेकर इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करी गई है। क्या करी गई है वो हम जानने की कोशिश करते हैं डीप में। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पहला पैराग्राफ है important announcement Ruby network project KYC status. We are excited to announce some important news related to KYC in the Ruby network project. ये, ये बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं KYC से रिलेटेड कुछ बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट देंगे रूबी नेटवर्क प्रोजेक्ट की तरफ से, ठीक है। And here is all the information related to our KYC and partner verification process in progress version 1.1। तो जितनी भी इन्फॉर्मेशन होगी वो KYC का जो इस वक्त वर्जन चल रहा है 1.1, उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी video में मिलेगी और उससे रिलेटेड KYC से रिलेटेड जितने भी इशू हैं वो सभी आपके इसी video के थ्रू क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अब नीचे स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पे क्या बताया गया है। नंबर वन पे क्या बताने की कोशिश करी गई, KYC process result. We are proud to announce that we have responsibility completed the KYC processing for the first six thousand registration whose order does not have exceed six thousand. यानी कि जैसा कि आप लोग जानते हैं इनका जो वर्जन चल रहा था 1.1, 1.1 में 6000 रजिस्ट्रेशन किए गए थे KYC से रिलेटेड, और जब जैसे ही 6000 रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाते हैं KYC से रिलेटेड, उसके बाद इनका जो नया वर्जन आएगा KYC का। अभी जो KYC का प्रोसीजर चल रहा है वो 6000 जो रजिस्ट्रेशन किए गए हैं उनका चल रहा है, उनके बारे में बताने की कोशिश करी गई है। और साथ ही साथ जो नेक्स्ट लोग हैं जिनके पास KYC के स्लॉट नहीं आ पाया 1.1 में, उन लोगों के पास कब तक की KYC का स्लॉट आएगा उसके बारे में अब हम इसी video में जानेंगे। तो नंबर टू पे क्या बताने की कोशिश करी गई, timeline for other KYC requirement. Timeline के थ्रू जो है KYC की जो रिक्वायरमेंट है उसको बताने की कोशिश करी गई है। Request with an order greater than 6000 will be continue to be approved in order, uh, and will be placed in waiting status. We, we plan to roll out KYC 2.0 tentatively by the end of year as early as two 2024, and at that time we will provide further notice regarding the processing of this pending request. तो यहाँ पे टाइमलाइन के थ्रू बताने की कोशिश ये करी गई है, 6000 लोगों की जो KYC का जो रजिस्ट्रेशन हुआ था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। वहीं बहुत सारे माइनर्स ऐसे हैं जिनका जो KYC का स्टेटस अभी सक्सेसफुली अप्रूव नहीं हो पाया है, वेटिंग में है, तो उन लोगों को वेट करना पड़ेगा। और वहीं ये प्लान कर रहे हैं, we plan to roll out KYC 2.0, यानी कि अभी जो वर्जन चल रहा था वो 1.1 चल रहा था, अब इसके बाद जो आएगा 2.0 आएगा, उसमें जिन लोगों के पास KYC के स्लॉट नहीं गया उन लोगों का नंबर आएगा, उन लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। तो वहीं कब तक कि ये आएगा ये आप देख पा रहे होंगे by the end of the year, यानी कि 2023 के एंड ऑफ the year में और अर्ली एज 2024, यानी कि 2024 के पहले महीने में या 2023 के आखिरी महीने में आपको जो है 2.0 का जो KYC का नया रजिस्ट्रेशन स्लॉट है वो देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब वहीं थर्ड नंबर पे क्या बताने की कोशिश करी गई है, partner certification. We have also issued partner certification to miners who have successfully pass verification. This is an important step in the progress of the Ruby network project and we we and we sincerely congratulate our miner partners and our commitment to the development. दोस्तों यहाँ पे ये बताने की कोशिश करी गई है जिन लोगों ने KYC को सक्सेसफुली पास कर लिया है तो उससे रिलेटेड कुछ इशू आ रहे हैं। तो इशू किस लिए आ रहे हैं, पार्टनर सर्टिफिकेट्स को लेके आ रहे हैं, ठीक है। अब this is an important step in the progress, तो ये इनकी तरफ से इनका ये मानना है ये जो स्टेप है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रोग्रेस को लेके रूबी नेटवर्क प्रोजेक्ट की। And we are we sincerely congratulate to miners partners and our commitment to the development. तो इन्होंने thanks कहा है जिन लोगों ने KYC को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। और वही नीचे स्क्रॉल करते हैं नंबर फोर पे क्या बताने की कोशिश करी गई है, माइनर्स are delaying KYC, यानी कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने की KYC delay हो गई है, तो उसके लिए क्या कहा गया, Miners who are experiencing delays in completing KYC will be considered for re-verification in next few days. तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश करी गई है जिन लोगों ने KYC को कंप्लीट करने में, KYC का प्रोसीजर कंप्लीट करने में थोड़ा बहुत जो है ढील पना दिखाया है, तो उन लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट फ्यू डेज़ में आपको री वेरिफिकेशन मिल जाएगा। We are doing our best to help you overcome all objective obstacles. तो यहाँ पे आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने डिले कर दिया है। लेकिन वैसे आपको एक चीज़ और बता दूँ, आपके पास अगर स्लॉट आता है तो आपको डिले करने की किसी भी तरह की कोई भी आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर फाइव पे क्या बताने की कोशिश करी गई, रिजेक्टेड माइनर्स। तो दोस्तों ये रिजेक्टेड माइनर्स नंबर फाइव पे ये बताया गया है रिजेक्टेड माइनर्स, यानी कि बहुत सारे यूज़र्स ऐसे होंगे, बहुत सारे माइनर्स ऐसे होंगे जिनकी KYC reject हो चुकी है। तो क्यों रिजेक्ट हो चुकी है ये तो वही लोग जानते हैं, तो उन लोगों के लिए क्या राहत है वो जानने की कोशिश करते हैं। For rejected miners there is no need to worry, यानी कि आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। You will have the opportunity to correct the situation. तो आपको जो है अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, आपको अपॉर्चुनिटी को बनाना पड़ेगा जो करेक्ट सिचुएशन का। And we will flag the issue that prevents you from passing KYC. Please update again and we will continue to review situation again.
तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये बताने की कोशिश करी गई है, तो आज जिन लोगों की KYC रिजेक्ट हो गई है उनको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए तो आपको करेक्ट सिचुएशन की जो अपॉर्चुनिटी होगी उसमें सारी चीज़ें बता दी जाएंगी, किस तरीके से आपकी जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। ठीक है, प्लीज़ अपडेट अगेन, इसके लिए जो है ये अपडेट अगेन करेंगे। जैसे ही अपडेट दूसरी आती है सबसे पहले मैं आपको इसी चैनल के थ्रू बता दूंगा, तो आप इस चैनल में बने रहिएगा। इस चैनल का जो है बेल आइकन बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। और वहीं नीचे एपिलॉग बताया गया है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, we would like to express our sincere thanks to all miners who have completed the mining partner verification process. तो यहाँ पे thanks कहा गया है जिन लोगों ने जो है KYC का जो प्रोसेस है उसको सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। And you have made important contribution to the development of Ruby network. तो यहाँ पे ये बताया गया कि आपका जो है अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन हो रहा है, अगर आपने KYC को कंप्लीट करिए, रूबी नेटवर्क प्रोजेक्ट में आपका अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन हुआ है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपकी KYC से रिलेटेड जितने भी सवाल होंगे उन सभी सवालों के जवाब आपके मिल चुके होंगे। अगर कोई भी सवाल ऐसा हो जो लगता हो इसमें नहीं कवर किया गया है तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे पूछ सकते हैं या हमें कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। और वहीं दोस्तों एक चीज़ और आप लोगों से पूछना चाहूँगा, जिन लोगों की KYC सक्सेसफुली हो चुकी है वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि किन किन लोगों की KYC जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। अब वहीं अब बात कर लेते हैं दोस्तों विड्रॉल के लेके इनकी तरफ से क्या अपडेट आई है, कब तक के विड्रॉल होगा। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यहाँ पे विड्रॉल के बारे में बताया गया है। Withdrawal will happen after KYC and KYC will happen quarter four twenty twenty three and quarter one twenty twenty four. Withdrawal जो आएगा वो KYC के बाद आएगा और KYC का जो सेटअप है वो रखा गया है 2023 के आखिरी क्वार्टर में और 2024 के पहले क्वार्टर में, यानी कि आखिरी और पहले क्वार्टर में आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर लेनी है। इनकी तरफ से सारा प्रोसेस कंप्लीट कर दिया जाएगा और उसके बाद विड्रॉल का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा आफ्टर KYC। तो क्वार्टर वन जो होता है 2024 का वो होगा 3 जनवरी फरवरी मार्च, यानी कि मार्च के बाद जो है आपको विड्रॉल देखने को मिल सकता है इनकी तरफ से, जैसा कि अपडेट में बताया गया है। I KYC not completed till today, यानी कि अभी तक इनकी KYC कंप्लीट नहीं हुई। May I know when my KYC will complete, ये इनकी तरफ से पूछा गया है, मैं क्या मैं जान सकता हूँ मेरी KYC कब कंप्लीट होगी। My queue number is below six thousand registration, यानी कि जो 6000 रजिस्ट्रेशन किए गए थे उनका नंबर इसके अंदर आता है। My order number is this, ये इनका ऑर्डर नंबर है। अगर आपका भी KYC का स्लॉट आएगा तो आपको भी इसी तरीके का जो है क्यू नंबर दे दिया जाएगा। तो इनकी KYC हो सकता हो पेंडिंग में हो सकता हो, रिजेक्ट हो गई। अगर रिजेक्ट हो गई होगी तो इनके पास दोबारा से जो है वेरिफिकेशन जाएगा, री वेरिफिकेशन जाएगा, उसके थ्रू जो है ये KYC अपनी सक्सेसफुली कंप्लीट कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों रूबी नेटवर्क प्रोजेक्ट की KYC से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन या क्वेरी होंगे आपके दिमाग में वो सभी कवर हो चुके होंगे। आ, तो अगर नहीं भी कवर हुए हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नई video में नए प्रोजेक्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।